नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि बुलारिड M टाबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, बुलारिड M टाबलेट को कैसे लेना चाहिए, और बुलारिड M टाबलेट की वज़से क्या साइड अस्थमाओं का कॉम्बिनेशन होता है, बुलारिड M टाबलेट के अंदर सौल्ट कंपोजिशन बिलस्टाइन 20 mg और मॉन्टेलुकास्ट 10 mg होता है, बिलस्टाइन एक अंटिहिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है, जिसका उप्योग सर्दी जुखाम नजला और एलरजी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है, और मॉन्टेलुकास्ट अस्थमा की वज़र से होने वाले लक्षणों जैसे सांस तूलना, सांस लेने में दिक्कत होना और सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आना आदी लक्षणों को नियंतरन करने वर रोकने में मदद करती है, बुलारिल M टाबलेट का उप्योग अस्थमा होने पर सर्दी जुखाम नजला और ऐलरजी के लक्षणों को थीक करने के लिए बुलारिड M टाबलेट का उप्योग किया किया जाता है, एलरजी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आमखों से पानी आना, आक, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आधी लक्षणों से राहत पाने के लिए बुलारिड M टाबलेट का उप्योग किया जाता है। डॉक्टर क्रोनिक अर्टिकेरिया होने पर यानी तवचा पर पुरानी खुजली की समस्या होने पर, तवचा पर एलर्जी होने पर और तवचा पर रैशेस होने पर भी बुलारिड M टाबलेट को लेने की सला दे सकता है। मधुमक्खी या किसी अन्यकम जहरीले जानवर के काटने की वज़ह से कुई तवचा पर रैशेस, सूजन और खुजली को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर बुलारिड M टाबलेट को लेने की सला दे सकता है। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में बुलारिड M टाबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में बुलारिड एम टाबलेट की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे मुँ में सूखापन होना, सिर्दर्ध होना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, मीन अधिक आना, नाक से खून आना, गले में खराश होना और उल्ती आने का मन होना आधी साइड इफेक्स बुलारिड एम टाबलेट की वजह से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे कि बुलारिड एम टाबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है. बुलारिड M टाबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है बुलारिड M टाबलेट को खाना खाने से एक घंटे पहले लेना चाहिए या खाना खाने के दो घंटे बाद लेना चाहिए आम तोर पर डॉक्टर 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को बुलारिड M टाबलेट को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। बुलारिड M टाबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको बुलारिड M टाबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि बुलारिड M टाबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। बारह साल से कम उम्र के बच्चों के लिए बुलारिड M टाबलेट का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है। और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशक्ता होती है। वैसे बुलारिड M टाबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। लेकिन केवल ज्यादा जरुरत पढ़ने पर ही डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को बुलारिड M टाबलेट को लेने की सलाह देते हैं। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्तर की सलाह के बिना बुलारिड M टाबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका बुलारिड M टाबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। झाल